न्यूज लीडर्स को सब्सक्राइब कीचे और पेल आइकन दबाना ना भूले कान के निकट चोटाई थी जिसके बाद उस व्यक्ति को सामधाय की स्वास्त केंद्र राजपूर मिलाए गया था जिसका उपचार किया गया घ्टना के बारे में वहां पर मौजूद एक व्यक्ति ने बताय जमीन की बात को लेकर बाद विवाद शुरू हुआ था जिसके बा उस व्यक्ति के साथ ही एक अन्य व्यक्ति भी था जिसे इस घड़ना के दुरान उपस्तित व्यक्ति को चाटा मारने की बाद भी बताई है व्यक्ति ने बताया है कि विवाद की जानकारी पुल सिथाने पर दे दी गई है और आविश्यक कारवाई हे तु निवेदन किया है भीक्ति ने बताय है कि विवाद के पूर्वु उपस्तित जनो द्वारा संजाने की कोशिश की गई लेकिन वे उसके बाद में विवाद कर रहे थे कुछ समय बाद बढ़ गया था और इसे दुरान मार पीट के बाद पत्थर मारने के दुरान व्यक्ति को खायल कर दिया सामुदाइक स्वास्त केंद्र में पुलिस कर्मी भी मौजूद था जिन्होंने घटना के बारे में आविश्यक जानकार ली है फिलाल पुलिस द्वारा जांच की जारी है और लेकनी हैं कि जमीन की छोटी सी बात को लेकर विवाद हो गया था जिसमें आसपास वाले लोगों ने बीच बचाओ भी किया और समचाईश भी दी गई है लेकिन कोई प्रभाव नहीं हुआ है इस प्रकार विवाद करने उचित नहीं है और उन्हें अपनी श्रिकायत को लेकर सम्मांधित विभाग या अधिकारी कर्म लेडम देखने गई मुखा फिर कहा पर हो आई है चोत्रिया चोत्रिया गाव में खेत में कौन सा विवाद था किस राम नहीं क्यों मारा उन्हें वो जमील का सेड़ा पाव बताया हां मारा पुट्टी करें किसको किसको लगी है इसको लगी दोसरी को तो धीक था पल धुबा लगा अब इसको कई फत्तर हो लगा है रिपोर्ट लगे है अपने अपने झाल